SSP scholarship साल 2024-25 के लिए फाइनली ओपन कर दी गई है। जो भी स्टूडेंट्स स्कॉलरशिप को अप्लाई करने के लिए जो वेट कर रहे थे, तो आप लोगों के लिए ये सही टाइम है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को SSP scholarship के बारे में सारी डिटेल बताने वाला हूँ कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कहाँ जाके अप्लाई करना है और क्या-क्या कंडीशन है, सब कुछ बताऊंगा। तो वीडियो को उसके लिए एंड तक जरूर देखना और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। स्टेट स्कॉलरशिप पोर्टल, ये कर्नाटका स्टेट का एक स्कॉलरशिप पोर्टल है। जैसे कि एनएसपी जो होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, वैसे उसी तरीके से SSP यानी कि स्टेट का होता है। अब इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो फाइनली ओपन कर दिए गए हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को इनका सर्कुलर रीड करके बता देता हूँ। ये जो स्कॉलरशिप ओपन हुई है इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, सबसे पहले उसकी बात करते हैं। पीयूसी अगर आप लोग पढ़ रहे हैं, टेंथ के बाद पीयूसी जो करते हैं फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वो, या फिर डिप्लोमा कर रहे हैं, या फिर टेंथ के बाद आप कोई भी स्टडी कर रहे हैं, तो आप इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिएगा, टेंथ में अगर आप हैं या उसके अंदर हैं तो आप लोगों के लिए अभी ओपन नहीं है। टेंथ के ऊपर यानी कि पीयूसी या फिर उसके इक्विवेलेंट में जो भी आप कोर्स कर रहे हैं उन लोगों के लिए ओपन कर दिया गया है। अब पीयूसी से तो स्टार्ट है, लेकिन उसके बाद अगर आप लोग कोई भी डिग्री वगैरह कर रहे हैं तो आप लोग इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। SSP scholarship के साथ ही साथ में विद्याश्री स्कॉलरशिप, अगर आप लोगों को पता होगा, आप लोगों का जो ट्रैवल होता है या फिर कुछ भी एडिशनल हेल्प की जाती है उसमें, अगर आप लोग गांव से आते हैं तो, तो उसमें एक अलग से अमाउंट मिलता है, तो विद्याश्री भी ओपन कर दी गई है। सीधे बोलूँ तो पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है अभी SSP की तरफ से ओपन कर दिए गए हैं। अब बात करते हैं इसको अप्लाई करने के लिए आप लोगों को क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। सबसे पहला आप लोगों की फ़ोटो लगेगी, दूसरा आपका एसएसएलसी का मार्क्स कार्ड जो कि कंपलसरी है, तीसरा आपके जो लास्ट ईयर के मार्क्स कार्ड्स जो प्रीवियस ईयर है, तो कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं इसमें प्रीवियस ईयर का मतलब क्या है। अगर आप सेकंड ईयर में हैं तो फर्स्ट ईयर के लगाना पड़ेगा, अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो आप लोगों को टेंथ के मार्क्स कार्ड्स लगाने पड़ेंगे, अगर आप इंजीनियरिंग के थर्ड ईयर में हैं तो सेकंड ईयर के लगाने पड़ेंगे इंजीनियरिंग के। तो इस तरीके से उसको बोलते हैं प्रीवियस ईयर के मार्क्स कार्ड्स। और साथ में बोलूँ तो आधार कार्ड, आधार कार्ड में भी स्टूडेंट का आधार कार्ड भी लगाना पड़ेगा और पेरेंट्स का आप लोगों को आधार कार्ड भी लगाना पड़ेगा। और उसके साथ ही में आप लोगों की स्टडी सर्टिफिकेट और आपका कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर, आपका फ़ी क्या है बोलकर वो भी लगाना पड़ेगा। और साथ में आपके जो बैंक डिटेल्स होते हैं वो भी आप लोगों को उसमें प्रोवाइड करने पड़ते हैं। इनकम का सर्टिफिकेट वो भी आप लोगों को लगाना है और साथ में आप लोगों का मोबाइल नंबर। इसके साथ साथ जो भी एडिशनल डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को पूछता है पोर्टल पे तो वो भी आप लोगों को प्रोवाइड करने हैं। अब ये सब सारी चीज़ें तो मैंने आप लोगों को बता दी। अब बात करते हैं इसको ऑनलाइन से अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले आप लोग कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना, वहां पे आप लोगों को सर्च करना है SSP. SSP scholarship जैसे आप लोग सर्च करेंगे, सबसे पहले जो आप लोगों को लिंक दिख रही है उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है।
तो यहाँ पर देख सकते हैं आपकी SSP scholarship की वेबसाइट ओपन हो चुकी है। सबसे पहले मैं इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करके आप लोगों को समझा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों को दो सेक्शन है स्टार्टिंग में ही ऊपर। सबसे पहले देखिए राइट साइड का जो बॉक्स दिख रहा है आप लोगों को, वहाँ पर है कि आप लोग अगर पहले से अप्लाई किए थे लास्ट टाइम तो आप लोग जो है ना इसमें राइट साइड वाले बॉक्स पे क्लिक कर कर अब फिलहाल अभी के लिए अप्लाई करना है। अगर नहीं आप पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो लेफ्ट साइड के बॉक्स पे आप लोगों को क्लिक करके अप्लाई करना है। मैं आप लोगों को क्लिक करके दिखा देता हूँ राइट साइड के बॉक्स पे। जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं देख सकते हैं यहाँ पे आप लोगों को स्टूडेंट आईडी पूछता है, जो कि आपकी जो पहले आपने बनाई थी वो होता है। पासवर्ड भी जो पहले आपने रखा था वो होता है। कैप्चा एंटर करना है आप लोगों को, आप लोगों को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपकी सारी डिटेल्स वगैरह पूछी जाएगी, वो सारी डिटेल आप लोगों को प्रोवाइड करनी है। फाइनली इस फॉर्म सबमिशन कंप्लीट कर देना है। कंप्लीट कर कर आप लोग जो है ना फॉर्म के साथ आपके सारे डॉक्यूमेंट्स लगा के अपने इंस्टीट्यूट में यानी कि आपके कॉलेज में भी आप लोगों को लेकर जाकर देना है। इस स्कॉलरशिप को ऑनलाइन अप्लाई करने की डेट तो ओपन हो ही चुकी है। अब इसकी जो लास्ट डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए वो है 15 सितंबर 2024। इस डेट से पहले पहले आप लोग अप्लाई कर लेना। तो I hope आप लोगों को सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आ गई होगी। जो भी स्कूल के बच्चे हैं उन लोगों के लिए अभी ओपन नहीं है, जो भी कॉलेज के बच्चे हैं उन लोगों के लिए ये पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप ओपन कर दी गई है। तुरंत जाओ, जल्दी से जल्दी जो भी अप्लाई नहीं किए हैं अप्लाई कर लो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल पे तो सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना ताकि उन लोग भी जो है ना स्कॉलरशिप अप्लाई कर सके। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.